हमारे देश में 70 परसेंट परिवार खेती किसानी से जुड़े हैं। भारत सरकार के आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत इन किसान परिवारों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए तमाम तरीके की योजनाएं संचालित की जा रही हैं। तो आज हम Uttar Pradesh के सीतापुर जनपद के रेउसा ब्लॉक के सिकोहा ग्राम पंचायत में के सिकोहा गांव में खड़े हैं, जहां पर कुछ किसान जैविक खेती कर नए कीर्तिमान स्थापित कर रहे हैं और अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं। सिकोहा गांव के अंदर कुल 200 परिवार हैं। 200 परिवारों में 150 परिवार खेती किसानी से जुड़े हैं, जिसमें से 50 परिवार जैविक खेती कर अपने आप को आत्मनिर्भर कर रहे हैं। तो आज हम यहाँ जानने का प्रयास करेंगे कि आत्मनिर्भरता पे जैविक खेती से उनको कहाँ से प्रोत्साहन मिला और उनको आज तक मुनाफा हुआ या नुकसान हुआ।
मेरा नाम श्वेतांक त्रिपाठी है, मेरे गांव का नाम सिकौहा है। पास बीस एकड़ ज़मीन है और मैं उस पर जैविक खेती करता हूँ। मेरे गांव में दो डेढ़ सौ किसान परिवार हैं, जो पचास किसान उसमें जो है जैविक खेती के अंतर्गत गौमूत्र, गोबर और सीरा और सुगंध कृषि पद्धति पे काम करते हैं। इसके उद्देश्य से गांव में सौ नीम के पेड़ कीटनाशक बनाने के उद्देश्य से और उसमें मदार, धतूर, करंज इत्यादि लगा रखे हैं। और मैं गेहूं, गन्ना, सरसों, पपीता, टमाटर की भी खेती करता हूं। मैंने लहसुन भी लगा रखा है, मैंने केला भी लगा रखा है और मैंने जो है अपने जो है जानवरों के लिए चारा भी बो रखा है, उसमें भी किसी प्रकार के कीटनाशक का प्रयोग नहीं करता हूँ। मैं खेत में रोज़ का छः बजे से लगा कर के बारह बजे रात तक का दो शिफ्ट में काम करता हूँ और उसमें मैं यहाँ के श्रमिक भी लगाता हूँ और और श्रमिक के साथ काम भी करता हूँ। कारण ये है, अगर श्रमिक के साथ काम न किया जाए तो वो काम नहीं होता है। उनके साथ में जैसे नर्सरी बोना और सिंचाई के लिए जैसे ड्रिप इरिगेशन चलाना और सौर ऊर्जा प्लांट से सिंचाई करना और जो है पंपिंग सेट से सिंचाई करना, तीन ही विधियों से मैं इसमें खेत में अपने मैं सिंचाई करता हूँ। <clears throat> उसके लिए हमने सिस्टम डेवलप कर रखे हैं। जैसे हम खेत में संजीवनी अमृत का इस्तेमाल करते हैं, उसमें हमने फावड़ा कृषि पद्धति का इस्तेमाल करते हैं। यानी जो फावड़ा कृषि पद्धति का इस्तेमाल जब उसमें हम करते हैं तो उसमें होता है कि घास जो होते हैं, घास में माइक्रो न्यूट्रिएंट पाए जाते हैं, तो घास को नीचे डाल देते हैं, उसी पर पहले से हमारा गौमूत्र पड़ा होता है और ऊपर से मिट्टी डाल देते हैं, तो उससे क्या होता है, जो हमारे सूक्ष्म जीवाणुओं को जो है भोजन मिल जाता है और जब उसमें गोबर पड़ा होता है तो हमारे केचुए नीचे से 24 घंटे खाते रहते हैं और बरसात होती है, सारा पानी नीचे चला जाता है। यानी जब पानी नीचे चला गया तो हमारे बरसात से कोई नुकसान नहीं होता है।
क्या कभी कोई सरकारी अफसर आया आपको बताने के लिए कि खेती इस पद्धति से करो?
आ, सरकारी अफसर कभी कोई बताने के लिए नहीं आया, केवल वो अपना जो है कृषि प्रोजेक्ट पूरा करने के लिए आए और प्रोजेक्ट पूरा होते हुए हमको छोड़ दिए। कानून के बारे में हमें थोड़ी सी जो जानकारी मिली है उसमें जो है पराली का है और जो है इसका जो है एक वैश्विक स्तर पे कि जो कोई भी इसको खरीद सकता है, ऐसा जो है जो हमारे पूंजीपति हैं या कह लीजिए जो उद्योगपति हैं जो कृषि क्षेत्र में अपना निवेश करना चाह रहे हैं, इनको चाह रही सरकार का और इन सरकार चाह रही है कि इन किसानों का उनका दो लोगों का सामंजस्य बने और इसमें से बिचौलिया ख़त्म हो जाए। तो ये इस बिचौलिया के ख़त्म होने से आ, किसान को फ़ायदा होगा। और ये बात आ रही है कि जब वैश्विक स्तर पे जब हमारे पीएम वैश्विक वसुधैव कुटुंबकम की भावना पूरा विश्व एक परिवार है जब जुड़ा है, तो हमारे पीएम साहब चाहते हैं कि हमारे जो आम किसान हैं वो वैश्विक स्तर पर उभर कर आएँ। इसीलिए उन्होंने आत्मनिर्भर भारत का, वोकल फॉर लोकल का और एक ज़िला एक उत्पाद के लिए बहुत सारी जो उन्होंने कॉन्सेप्ट दिए हैं। तो इससे किसानों को होगा कि जो आम गांव का किसान है वो वर्ल्ड पे उभर के आएगा, तो उसमें उनकी प्रतिभा को निखार मिलेगा और उन्हें बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। तो कृषि कानून जो किसान आंदोलनकारी जो हैं और सरकार को चाहिए कि वो बीच का रास्ता निकालें और उनका समन्वय करें। हाँ, मैं किसान भाइयों को संदेश देना चाह रहा हूँ कि वो अपनी धरती माँ को बचाने के लिए जैविक के खेती के प्रति ध्यान दें और ज़्यादा से ज़्यादा जो है उसमें जैविक खादों का और कीटनाशकों का और जो है स्वयं निर्माण करें और उनका प्रयोग स्वयं करें और किसी जो है कंपनी के उत्पाद के चक्कर में न रहें। ये मजबूरी है कि हमें कभी करना पड़ता है, तो ऐसा धीरे-धीरे हम करेंगे।
मुझे बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है, सरकार द्वारा आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत चलाई जा रही तमाम योजनाओं का लाभ गांव में रहने वाले खेती किसानी से जुड़े परिवारों को उसका सीधा लाभ नहीं मिल पा रहा है। सरकार को चाहिए कि आत्मनिर्भर भारत की अवधारणा को सही मायने में साकार रूप देने के लिए ग्रामीण अंचल पे व्यापक स्तर पर जागरूकता फैलाए, ताकि इसका लाभ सीधा किसानों को मिल सके और उसका लाभ उठाएं और आगे बढ़ें। मैं Harishankar, सीतापुर, Uttar Pradesh से IndiaUnheard के लिए।